हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल toppers इन पर। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा, 12 मई को एक ऑर्डर आया था b.ed वाले छात्रों को लेकर के, और कहीं ना कहीं जितने भी राज्य के जो b.ed वाले अभ्यर्थी हैं जो प्राइमरी में अभी तक आवेदन कर रहे थे, उन सभी के लिए एक बड़ा संकट है। अगर यूपी में दिक्कत हो रही है तो मान के चलिए कि लगभग हर एक देश में दिक्कत होगी, और कहीं ना कहीं ये दिक्कत होने का सबसे बड़ा रीजन यही था कि b.ed वाले छात्र जो हैं अभी तक बिल्कुल शांत थे और सरकार जो है सिर्फ b.ed वाले छात्रों की पैरवी कर रही थी, जिसका नतीजा ये हुआ कि जो है यूपी टेट के रिजल्ट पर स्टे लग गया और भी दिक्कतें जो है यहाँ पर आ रही है। तो आज तो हम सबसे पहले बात करेंगे कि आखिर ये मामला क्या है, क्योंकि आज के न्यूज़पेपर में भी जो है एक आर्टिकल छप के आया है, उसको भी हम लोग पढ़ेंगे, रीड करेंगे। सबसे पहले तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस कोर्ट केस के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन मुझे मिले या जो भी सूचना आप सभी लोगों को देनी हो इस चैनल के माध्यम से आपको मिल सके। और सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो आपको गुमराह भी करने की कोशिश करेंगे, तो किसी को गुमराह गुमराह नहीं होना है, चाहे आप b.ed के हैं, डीएलएड के हो, कहीं भी हो, आपको इस चैनल पर सारी जो जानकारियां बिल्कुल सटीक तरीके से दी जाएंगी। कल इसको लेकर के सुनवाई भी है, तो कल सुनवाई में क्या होगा, किस हिसाब से जो है ये लोग अपना जो है पक्ष रखते हैं, क्योंकि अब जो है b.ed वाले छात्र भी सक्रिय हो चुके हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आज इसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि चक्षु पब्लिकेशन जो है SUPERTET 2022 के लिए अपनी जो है बेस्ट स्टडी गाइड बुक जो है वो लेकर आई है, जिसमें आपको 5000 से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न, साथ ही साथ में आपको समसामयिकी 4 महीने की और भी बहुत सारी चीजें इसमें आपको मिल जाएंगी जो कि सिलेबस के अकॉर्डिंग है। अगर आप यहां पर देखिए तो किस अध्याय से कितने क्वेश्चन आए हैं, हर ईयर में कितने कितने क्वेश्चन आए हैं, बेहतरीन ढंग से इसको डिजाइन किया गया है। साथ ही साथ इसमें जो है लैंग्वेज भी बहुत अच्छे तरीके से लिखी गई है। 4 महीने की करंट अफेयर, यानी ये कंप्लीट स्टडी गाइड है जो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी, जिसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया, आप वहां से भी ले सकते हो। मार्केट में भी आपको कई जो भी दुकान है जहां पे बुक स्टोर शॉप है, आप वहीं वहां पर भी जाकर आप इसको ले सकते हो। तो बेहतरीन ढंग से इसमें डिजाइन किया गया, चाहे वो रीजनिंग हो या कोई भी और सब्जेक्ट हो, आप यहाँ पर बेहतरीन ढंग से आप देख सकते हो। प्रैक्टिस पेपर भी आपको इसमें मिल जाते हैं, तो आप लोग इसको देखकर ये पता लगा सकते हो किस हिसाब से पेपर जो है एग्जाम में आता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लीजिए। और इस साथ साथ मैं आपको बता दूं, इनकी जो है एक प्रैक्टिस सेट भी आती है, तो अगर आप चाहो तो प्रैक्टिस सेट को भी आप परचेज कर सकते हो। सबसे पहले तो मैं इस अपडेट के बारे में देखता हूं। इस अपडेट में काफी हद तक चीजें जो हैं क्लियर कर दी गई हैं। अगर आप ये आर्टिकल पढ़ लेते हैं तो आपको हर एक चीज के बारे में सूचना मिल जाएगी। इसमें लिखा है कि हाई कोर्ट ने लगाई यूपी टेट के प्रमाण पत्र जारी करने पर रोक। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी टेट 2021 के प्रमाण पत्र जारी करने पर रोक लगा दिया है। राज्य सरकार से पूछा है कि b.ed अभ्यर्थियों को प्राइमरी स्कूल में सहायक अध्यापक नियुक्त करने के संबंध में एनसीटीई ने कोई नई अधिसूचना जारी की है या नहीं। यहां पर आपको हम बता दें, जो आप सभी लोगों को मैं बता दूं, जो आपका कोर्ट है, ठीक है, इन्होंने रोक तो लगा दी है, साथ ही साथ कोर्ट ने राज्य सरकार से यानी यूपी स्टेट से यह पूछा है कि क्या एनसीटीई ने कोई नई अधिसूचना जारी की है कि नहीं। यहां पर नई अधिसूचना की बात क्यों हो रही है, यह बहुत बड़ी बात है और यह b.ed वालों के लिए संकट है। मैं सीधा बता दे रहा हूं आपको, कोई भी गुमराह मत होइए, ध्यान से सुनिए। अगर आप b.ed साथी हैं तो ध्यान से यहां पर देखिए, यहां पर लिखा है कि कोई नई अधिसूचना तो नहीं जारी हुई। नई अधिसूचना इसलिए पूछ रहा है कोर्ट क्योंकि पुरानी अधिसूचना जो अट्ठाईस जून दो को जो एनसीटी ने जारी किया था उसको राजस्थान हाई कोर्ट ने सीधे सीधे जो है रिजेक्ट कर दिया है, सीधे सीधे रद्द हो गई है वो आपकी अधिसूचना। अब यहां पर राज्य सरकार से पूछा जा रहा है कि अगर आपके पास कोई नई अधिसूचना है तो आप उसकी हमें जानकारी दीजिए, नई अधिसूचना है कि नहीं है, एनसीटी कुछ नया कानून बना रही है कि नहीं बना रही है, सरकार, भारत सरकार कुछ नया कानून ला रही कि नहीं ला रही है, यहां पर जवाब मांगा गया है। और आपको हम बता दें यहां पर और भी आगे लिखा है, यह आदेश न्यायमूर्ति सिद्धार्थ ने प्रतीक मिश्रा और अन्य की याचिका पर दिया। कोर्ट ने सुनवाई के लिए 16 मई की तारीख लगाई है। कल की जो तारीख है वो b.ed वालों का फ्यूचर डिसाइड कर देगी, ये चीज मैं आपको बता दे रहा हूं। कल की सुनवाई बहुत खास होने वाली है। जैसे ही वहां पर सुनवाई होगी इस चैनल के माध्यम से आपको सूचना दी जाएगी। चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, मस्ट है चैनल सब्सक्राइब करना अगर आप b.ed के साथी हैं तो। यहां पर और भी लिखा है कि कोर्ट ने पूछा है कि एनसीटी की 26 अगस्त 2018 की अधिसूचना में b.ed अभ्यर्थियों को प्राइमरी स्कूलों में सहायक अध्यापक, यहां पर 26 अगस्त लिखा है जबकि वो 26 जून होना चाहिए था, यहां पर इन्होंने करेक्ट नहीं किया है। इसमें लिखा है कि 26 अगस्त 2018 की अधिसूचना में b.ed अभ्यर्थियों को प्राइमरी स्कूलों में सहायक अध्यापक नियुक्त होने के लिए योग्य माना गया है, लेकिन राजस्थान हाई कोर्ट से यह अधिसूचना रद्द होने के बाद कोई नई अधिसूचना जारी की गई है या नहीं। यानी यहां पर राज्य सरकार से पूछा गया है कि 26 जून 2018 को जो अधिसूचना एनसीटी ने जारी किया था, किया था उसमें तो प्राइमरी में जो वैलिड था b.ed, लेकिन राजस्थान हाई कोर्ट ने उसको रद्द कर दिया, तो क्या कोई नई अधिसूचना आई या नहीं आई, आप इसकी मुझे सूचना दीजिए सबसे पहले। तो यहां पर कहा गया कि याचिका में टीटी 2021 के प्रमाण पत्र जारी करने पर रोक लगवाने की मांग की गई है। इसके अलावा b.ed डिग्रीधारियों को प्राइमरी स्कूल में कक्षा एक से पांच तक पढ़ाने के लिए नियुक्त किए जाने से रोकने का भी मांग किया गया है। कहा गया है कि b.ed डिग्री धारक पूर्व में प्राथमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक नियुक्त होने के लिए योग्य नहीं थे। बाद में एनसीटी ने 26 अगस्त 2018 को अधिसूचना जारी कर कुछ योग्यता हासिल करने के बाद b.ed अभ्यर्थियों को सहायक अध्यापक नियुक्त होने के लिए योग्य करार दिया। अधिसूचना को राजस्थान हाई कोर्ट ने गैरकानूनी करार देते हुए रद्द कर दिया है। याचियों ने प्रमाण पत्र वितरण पर रोक लगाने की मांग की है। राज्य सरकार के अधिवक्ता ने स्वीकार किया कि अधिसूचना रद्द की जा चुकी है और यदि एनसीटी ने नई अधिसूचना जारी की है तो उस पर विचार किया जाएगा। यहां पर बातें की गई हैं कि अगर नई अधिसूचना जारी हुई है तो विचार होगा, नहीं जारी किया है तो यहां पर दिक्कत है। कहीं ना कहीं जो राजस्थान हाई कोर्ट का यहां पर हवाला दिया जा रहा है, सबसे ज्यादा जो यहां पर इंपॉर्टेंट आपका केस है उसकी सुनवाई कल होगी और इससे भी बड़ी सुनवाई हो रही है सुप्रीम कोर्ट में, जो कि जुलाई के महीने में होने वाली है। ठीक है, दो महीने बाद वहां पर सुनवाई होगी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इस समय जो है समर वेकेशन पर चल रहा है। दूसरी बात आपको बता दें, अगर सुप्रीम कोर्ट में b.ed वाले जीत जाते हैं तो जाहिर सी बात है राजस्थान जो हाई कोर्ट ने अधिसूचना रद्द किया उसका कोई मतलब नहीं होगा। और जैसे ही सुप्रीम कोर्ट जीत जाएगा, यूपी में भी मान लो b.ed वालों ने जीत हासिल कर ली, लेकिन अभी जो है राज्य सरकार की जो है लगी हुई है कि b.ed को बचाया जाए। साथ ही साथ जो b.ed वाले हमारे साथी हैं, जो मुझे सूचना मिल रही है कि b.ed वाले साथी भी जो है अब कमर कस चुके हैं और सबसे ज्यादा सीनियर वकील जो हैं उनको भी हायर करने की वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से इसको बचाया जाए, नहीं तो फिर बहुत ज्यादा जो है b.ed वालों को दिक्कत हो जाएगी और अगर एक बार आप बाहर हो गए तो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और कोई बहुत ज्यादा दिक्कत यहां पर होने वाली है। तो कल क्या सुनवाई होती है, क्या चीजें हैं, और एक बात तो बिल्कुल अगर मैं ईमानदारी से बोलूं तो b.ed वालों पर संकट है।
इसमें कोई चुपड़ी बातें करने की कोई दिक्कत नहीं है कि मैं बता दूं नहीं आप सेफ हो, ये हो, दिक्कत है। दिक्कत इसीलिए है क्योंकि हाई कोर्ट ने नई अधिसूचना के बारे में बात की है और नई अधिसूचना पे अभी किसी को कोई जानकारी है नहीं। हो सकता है कि एनसीटी ने कोई अधिसूचना जारी की हो जो हम लोगों की जानकारी में ना हो। ठीक है, तो कल की सुनवाई बहुत इंपॉर्टेंट होगी। सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए, चाहे आप b.ED के साथी हैं, डीएलएड के साथी हैं, तो जरूर सब्सक्राइब करें ताकि सभी तक इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।